बारत मता की बारत मता की वंडे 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 आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया इतनी बड़ी संख्या में आज इस हौल में वकील साथी मौजूद हैं आप सब लोग आए समय निकालके अपना कीम्टी समय निकालके मैं तहे दिल से आप सब लोगों का शुक्रिया आदा करता हूँ वकील बहुत पावर्फुल होते हैं बहुत शक्तिशाली होते हैं और सारे वकील अगर इकट्टे हो जाएं और ठान लें तो किसी भी पार्टी को जिता सकते हैं और किसी भी पार्टी को हरा सकते हैं ये मैं अनुभव से बोल रहा हूं जब हम अपना पहला चुनाव लड़े थे दिल्ली में तो कुछ ऐसा संयोग बना कि भारत्य जनता पार्टी ने दिल्ली में किरन बेधि को अपना CM कैणिड़ेट डिकलेर कर दिया किरन बेधि से वकीलों का कुई पुराना लफड़ा था कोई कभी किरन बेधि जी पुलिस में थी कोई कभी वकीलों के प्रोटेस्ट पे उन्होंने लाठी चार्ज वगेरा कराया था कई साल पहले, तो तब से वकील उसको अपने मन में लेके बैठे थे कि इनको सबक सिखाएंगे तो जब बीजेपी ने डिकलेर किया किरन बेदी जी अपना CM Candidate तो सारी अलग-अलग बार के लोग मुझे से मिलने के लिए आए उन्होंने का सर हम आपको सपोर्ट करेंगे हम इनको हराएंगे और सारी सारे वकील इकठे हो गए दिल्ली के और उन्होंने अपनी टीम्स बनाई जाके डोटडोर परचार किया और किरन बेदी जी खुद उनकी CM Candidate भी हमारे एक छोटे से नेता से हार गई तो आज अब दो महिने के बाद चुनाव है मैं लीपा पोती नहीं करूँगा सीधे बोलूँगा मैं आप लोगों का समर्थन मांगने के लिए आया हूँ आप लोगों से सहायता मांगने के लिए आया हूँ अगर गुजरात के सारे वकील इकठे हो जाएं वकील जो है उनका word of mouth जो है वो बड़ा strong होता है जो बोलते हैं आपस में बोलते हैं दिन में इतने सारे क्लाइंट साते हैं सबसे बात करते हैं वो word of mouth बड़ा strong होता है अगर सारे वकील ही कठे हो जाएं सारे वकील साथ दें तो 27 साल का भाजपा का शासन खतम हो सकता और कुझरात के अंदर भी है कि मानदार आम आदमी पार्टी के सरकार आ सकती है आप पूछेंगे आपको vote क्यों दें मैं आपको explain करूंगा कि आपको आम आदमी पार्टी को vote क्यों देना चाहिए सबसे पहले तो वकीलों के लिए दिल्ली में हमने क्या किया दिल्ली में हमारी सरकार आने के बाद वकीलों के साथ हमारी series of meetings हुई अभी तक मैं ये समझता था कि दिल्ली के अंदर हमने वकीलों के लिए जो किया वो सबसे best किया अभी अभी मुझे पता चला शाहिद केरला वाले हमसे दो कदम आगे निकल गया है मैं को के रहला कि स्कीम के बारे में पता नहीं था एक तो हमने वकीलों के डिमांड थी कि उनके चेमबर की बिजली फ्री की जाए हमने वकीलों के चेमबर की बिजली फ्री कर दी मुझे लगता ये शायद पूरे देश में अकेला दिल्ली है जहां पर वकीलों के office के जो chambers हैं, जो court के जो chambers हैं, उनके बिचली free है, दूसरा उनकी दो demands जोर थी, एक था life insurance और दूसरा था health insurance, उसके लिए हमने अपने हिसाब से बहुत liberal policy बनाई थी, 10 लाख रुपए का हमने life insurance करवाया, group life insurance, और 5-5 लाख रुपए का उनका और उनके परिवार का हमने health insurance कराया, करोना के वक्त 163 वकीलों की मौत हो गई थी, बड़े दुख्की बात है, लेकिन हर परिवार को हमने ensure किया 10-10 लाख रुपए मिला, 16 करोड रुपए हमने insurance company से उनके परिवार को दिलवाए, धेरों वकील बिमार हुए करोना के वक्त, सरकार ने जो किया वो तो अलग था, लेकिन health insurance की वजए से 2888, 2888 वकीलों ने health insurance का फाइदा उठाया, और लगबग 15 करोड रुपए हैं, वकीलों को और उनके परिवार को health में, बिमारी में उन लोगों को फाइदा हुआ, अभी जो जो demands आई हैं मेरे पास, Advocate Protection Act जरूर करेंगे, बिल्कुल करेंगे, कई सारे लोगों ने कहा इसे लिए, और आपके साथ आप लोग बता रहे हैं कि उसका draft already ready है, उसको draft को और अगर strengthen करने के जरूर तो यह उसको और strengthen करेंगे, और केवल मुझे लगता है कानून पास करने से नहीं होगा, उस कानून को पुलिस मशीनरी के साथ भी strengthen करना पड़ेगा, तो जो भी विवस्था बनाने की जरूरत है, यह दुरभग्यपूर्ण है कि वकीलों के उपर और डॉक्टर्स के उपर काफी attack होते हैं, जब भी कोई उनसे satisfy नहीं होता तो उनके उपर attack होते हैं, इसको बंद होना चाहिए, यह पूरी की पूरी प्रथा बंद होनी चाहिए, तो advocates के protection के लिए कानून लाया जाएगा और पूरी विवस्था बनाई जाएगी, एक है नई advocates को पांच-पांच हजार रुपे मिलना चाहिए, केरला ऐसा देता है, मैं केरला की स्कीम को study करूँगा, यह वहाँ पे भी demand थी, केरला की स्कीम को study करूँगा, और उसकी स्कीम को study करने के बाद आपको एशॉर करता हूँ, कि उनसे बहतर स्कीम आपके यहां लागू करेंगे, एक अर्विन ठाकोर जी ने कहा कि chambers की कमी है, chambers और बनने चाहिए, लोग बाहर बैठते हैं, जरूर और chambers बनाएंगे, इन चीज़ों में ज़्यादा खर्चा नहीं आता मैंने देखा है, जैसे health insurance और life insurance देने का total खर्चा दिली सरकार का 40-50 क्रोड रुपे साल का आता है, 40-50 क्रोड रुपे किसी भी बड़ी सरकार के लिए कोई बहुत चोटा सा amount है, इसलिए यह जितनी आपकी demands हैं, demands के कोई implement करने में कोई बहुत जादा खर्चा नहीं है, एक किसी ने का 169 advocates का कुछ मामला वो अटका हुआ है, आपके पक्ष में निर्ने लेंगे हम लोग, लेडीज अपने बच्चों को छोड़के आती हैं, मैडम ने बोला था कि तो उनके लिए क्रेश, उनके लिए सुविधाएं होने चाहिए, ऐसी सुविधाएं करेंगे कि आपको पसंद आएगे, ऐसा नहीं होगा कि लीपापोती करेंगे, हम जो भी करते हैं दिल से करते हैं फिर, हम implement करते हैं, हमारी खासियत यही है कि जो करते हैं उसका implementation, लास्ट तक हम implementation को देखते हैं, एक demand है सबकी की दस साल पूरे होने पर automatic notary का वो मिलना चाहिए, जरूर करेंगे, बिलकुल करेंगे, एक मेरे मन में पीडा रहती है, और चुकि आप सब वकील हैं, पड़े लिखे लोग हैं, आपके साथ वो शेर कर सकता हूँ, मैं गुजराती बहुत जाद हैं नहीं समझता, लेकिन मैं सुन रहा था, इशिवदान भाई ने उसको थोड़ा सा आपके सामने रखा था, कि आजादी के 75 साल हो गए, 75 साल किसी भी देश के इतिहास में कोई बहुत लंबा पीरिड नहीं होता, लेकिन कोई बहुत छोटा पीरिड भी नहीं होता, इन 75 सालों में कई देश हम से आगे निकल गए, हम पीछे क्यों रह गए, हमारे में क्या कमी है, इंडियन्स में क्या कमी है, मैं हमेशा कहता हूँ कि जब भगवान ने सृष्टी बनाई इनसान को बनाया तो सबसे इंटेलिजेंट और सबसे महंती लोग उसने भारत में बनाया इंडियन सबसे इंटेलिजेंट है आप पूरी दुनिया में कहीं उठा के देख लो यह कंपनी वो कंपनी मल्टिनेशनल कंपनी जितनी है उपर नंबर 1, 2, 3 कहीं न कहीं आपको एक इंडियन बैठा हुआ मिलेगा हमारे देश के अंदर सिस्टम इतना खराब है कि हमारे देश में आते हैं तो सब गड़बड हो जाता है हम पीछे क्यों रह गए भगवान ने इंडिया को देने में कोई कसर नहीं छोड़ी जब भगवान ने प्रिच्वी बनाई तो सबसे खुबसूरत जेगे भारत को बनाया सोने के चिडिया पहाड दिये नदिया दी जड़ी बूटिया दी सारी फसलें दी सारे मिनरल ओर्स दिये समुद्र दिया क्या कसर छोड़ी भगवान ने कोई कसर नहीं छोड़ी फिर हम पीछे क्यों रह गए हमारे बाद कई देश हमारे बाद आज़ाद हुए वो हमसे सिंगापूर 15 साल बाद आज़ाद हुआ वो हमसे आगे निकल गया जापान सेकंड वर्ड वार में तहस नहस हो गया था वो हमसे आगे निकल गया जर्मनी सेकंड वर्ड वार में हमसे तहस नहस हो गया था वो हमसे आगे हम पीछे क्यों रह गए हमारे में क्या कमी है मुझे ये लगता है कि एक चीज ऐसी है बहुत कुछ करने की ज़रूरत है एक चीज ऐसी है जिसे अगर हम वार फुटिंग के उपर करें मिशन मोड में करें तो भारत को बहुत जल्दी गरीबी से बाहर निकाला जा सकता है भारत एक अमीर देश बन सकता है डवलप कंट्री बन सकता है और वो है शिक्षा ये मैं अपने अनुभव से कह रहा हूँ या भाशन के बेसिस पे नहीं कह रहा हूँ आज जब मैं कहता हू दूँगा फ्री में शिक्षा दूँगा तो मेरा मजाक उडाते हैं कहते हैं केज्वल फ्री की रेवडी बाट रहा है अच्छी शिक्षा और फ्री शिक्षा देना फ्री की रेवडी नहीं है अच्छी शिक्षा देना और फ्री शिक्षा देना राष्ट्र निर्मान का सब स्कूलों के अंदर कोई भविश्य नहीं था इनका दिवारे टूटी बड़ी थी चट टूटी बड़ी थी डेस्क थे नहीं जमीन पर बैठते थे रिजल्ट सारे फेल होते थे बच्चे आज उनी सरकारी स्कूलों को हमने शांदार बना दिया प्राइवेट स्कूलों से भी जादा अच्छे हो गए हैं सरकारी स्कूल पिछले साल चार लाख बच्चों ने चार लाख बच्चों ने अपने नाम प्राइवेट स्कूलों से कटा के सरकारी स्कूल में भरती हुआ हैं यह चमतकार से कमनी हैं मैं एक क्लास में गया मैंने क्लास में बच्चों से पूछा कि आप मेंसे कौन-कौन प्राइवेट स्कूल से नाम कटा के आया है तो कुछ बच्चे खड़े हुए फिर मैंने एक बच्चे से पूछा कौन से स्कूल से नाम कटा के आया हो उसने का सेंट कॉलमबस सेंट कॉलमबस दिल्ली का सबसे बढ़िया प्राइवेट स्कूल माना जाता है लोग उसमें एडमिशन कराने के लिए लंबी लंबी लाइने होती है हमाँ पे सेंट कॉलमबस का बहुत बड़ा नाम है दिल्ली के अंदर सेंट कॉलमबस से लोग अपना नाम कटा के दिल्ली के सरकारी स्कूल के अंदर अगर भरती करा रहे हैं इससे बड़ा सर्टिफिकेट और क्या मुझे पिछले साल दिल्ली के हमारे सरकारी स्कूलों के नतीजे 99.7% बोड के पेपर में नतीजे आया है अब हमारे जो बच्चे निकल रहे हैं किसी का एडमिशन की इस IIT में हो रहा है किसी का इंजिनिरिंग में हो रहा है किसी का मेडिकल में हो रहा है एक रिक्षे वाले का बच्चा है वो IIT के अंदर कंप्यूटर साइंस पढ़ने जा रहा है एक प्लंबर का बेटा है वो IIT के अंदर chemical engineering पढ़ने जा रहा है इस साल साड़े 400 बच्चों का IIT के अंदर admission हुआ है IIT के अंदर admission असान थोड़ी होता है साड़े 400 के करीब सबाइ 400 से साड़े 400 बच्चों का NEET के अंदर admission हुआ है medical के अंदर admission हुआ है आप सोच के देखो वो रिक्षा वाला मुश्किल से 10 से 15 हजार रुपे महिना कमाता होगा उसके बेटे का IIT में admission हो गया बेटा जब निकलेगा उसकी 3-4 लाख रुपे महिने की starting salary होगी IIT के बाद उस एक परिवार की तो गरीबी दूर हो गई अगर हम अपने सारे बच्चों को अच्छी शिक्षा दे दी तो सोच के देखो कि सब की गरीबी दूर हो सकती है एक PD के अगर in one generation in next five to ten years हम गरीबी दूर कर सकते हैं हमारे देश में 18 करोड बच्चे सरकारी स्कूलों में बढ़ते हैं टोटल पूरे देश में 18 करोड बच्चे सरकारी स्कूलों में पढ़ते हैं आज एक trend चल पड़ा है पूरे देश के अंदर जो बड़ा खतरनाक trend है एक के बाद एक एक के बाद सरकारे जो हैं सरकारी स्कूल बंद करती जा रही हैं आपने अगर सरकारी स्कूल बंद कर दिये, एक गरीब आदमी अपने बच्चों को कहां भेजेगा, उसके पास तो पैसे नहीं है, वो अगर प्राइवेट स्कूल में भेज नहीं सकता है, यह 18 करोड़ बच्चे जिन स्कूलों में पढ़ते हैं आज, उनकी भी कबार खाने से अच्छी हालत नहीं है, फिर भी भेजते हैं, मजबूरी में भेजते हैं, वो भी अगर आप बंद कर दोगे, 18 करोड़ बच्चे अनपड रह जाएंगे हमारे देश के अंदर, कहां का विश्वगुरू, कहां का नंबर वन, हमारा देश शक्तिशाली बनेगा, सर्वश्रे है, मुझे लगता है पूरे देश में भी पांच साल के अंदर हो सकता है, ये कोई बड़ी बात नहीं है, अगर हम सारे लग जाएं, सारी सरकारें मिलके लग जाएं, तो हो सकता है, दिल्ली के अंदर किया, पंजाब के अंदर शुरू कर दिया हम लोगों, 100 स्कूल तयार हो मैं जानता हूँ यहां जितने लोग बैठे हैं वो सक्षम है उनके पास उतना पैसे आपके सब के बच्चे प्राइवेट स्कूलों में बढ़ते होंगे प्राइवेट स्कूलों को भी ठीक करेंगे उन्होंने भी गुंडागर्दी मचा रख किया दिल्ली में उनको फीस नहीं बढ़ाने दिया हमने प्राइवेट स्कूलों ने भी गुंडागर्दी मचारक किया दिल्ली में बड़ा इंट्रेस्टिंग हुआ हमने प्राइवेट स्कूलों का आते ही हमारी सरकार ने सारे प्राइवेट स्कूलों का ओडिट करवाया फिनेंशल ओडिट प्राइवेट स्कूलों की कानून है प्राइवेट स्कूल एक तरह से ट्रस्ट होता है प्राइवेट स्कूल केनोट अर्न प्रॉफिट एंडे केनोट सेव मनी आप से जो फीस लेते हैं वो फीस बच्चे की पढ़ाई पे खर्च होनी चीए वो उसको सेव नहीं कर सकते। audit में निकल के आया कुछ स्कूलों का 50 करोड का FD बना रखा है 40 करोड का FD बना रखा है 30-30 करोड का FD बना रखा है और यहां जादा होगा यहां तो 27 साल की सरकार है 30-30, 40-40 और वो सबसे नामी स्कूल दिली के सबसे बड़े स्कूल उनके FD तुड़वा के हमने बच्चों की फीस वापस करा ही लोगों के bank account में पैसे भारत के टियास में पहली बार हुआ होगा कि स्कूलों ने फीस वापस की स्कूल तो फीस लेते हैं स्कूलों ने फीस वापस की और उसके आदम ने कानून बना दिया कि सरकार की मरजी के विना कोई स्कूल फीस नहीं बड़ाएगा दो-चार को छोड़के साथ साल से किसी की फीस नहीं बढ़ी अभी तक दिली के प्राइवेट स्कूलों में तो पहली चीज तो ये प्राइवेट स्कूलों को डिसिप्लेन करेंगे ठीक करेंगे किसी को नजायच फीस नहीं बढ़ाने देंगे सब का ओडिट कराएंगे दूसरी चीज मैं आपको एशोर करता हूँ पांच साल में गुजरात के सरकारी स्कूल इतने अच्छे कर देंगे यहां बैटे हुए 70-80% लोग अपने बच्चों के नाम प्राइवेट से कटा के सरकारी स्कूलों में बर्ती कराएंगे दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है हेल्थ हेल्थ और एजुकेशन यह सबसे इंपॉर्टेंट आज इतना महंगा हो गया इलाज कराना इतना महंगा हो गया इलाज कराना कि आपको छोटी सी बिमारी हो जाए डॉक्टर के बास चले जाओ तीन-चार हजार रुपे से कम कतुब बिलाता ही नहीं है और भगवान ना करे अगर बड़ी बिमारी हो जाए तो आट-दस लाख रुपे कब इलाज आता है किसी भी सामानने से हॉस्पिटल के अंदर आदमी तो लुट जाता है तंखा है नहीं तंखा बढ़नी रही है दिल्ली में हमने सब का इलाज चाहे गरीबों चाहे अमीरों दो करोड लोग दिल्ली में रहते हैं सब का इलाज हमने सारा इलाज मुफ्त कर दिया कितना भी खर्चा है अगर आपको छोटा सा बुखार है महला क्लिनिक बना दिये गली-गली के अंदर आप महला क्लिनिक में जाएए डॉक्टर फ्री, टेस्ट फ्री, इलाज फ्री और शांदार महला क्लिनिक है ऐसा महला क्लिनिक तो एक तरह से सरकारी डिस्पेंसरी हुई लेकिन ग्रेटर केलाज जो दिल्ली की सबसे पॉश कॉलोनी है वहाँ पर दो महला क्लिनिक है एक बार मैं सडक से गुजर रहा था, सडक से गुजरते हुए अगर मुख्यमंतरी कहके जाए ना कि आज मैं देखने आऊंगा तो सब कुछ ठीक हो जाता है फिर उसे विजिट का कोई फायदा नहीं है मैं सडक से गुजरते हैं, मैं गाडी रोकी में एक महला क्लिनिक में गुजगया वहाँ पे इतने संभरानत और इतने अमीर घरों की महिलाएं उस महला क्लिनिक में इलाज कराने आई होई थी मैंने उनसे पूछा, उन्होंने कहा जे डॉक्टर बड़ा अच्छा है और सारा इलाज मुफ्त होता है सब कुछ सारे टेस्ट मुफ्त होते हैं सारी दवाईया मुफ्त मिलती हैं, सारा इलाज मुफ्त होता है वहाँ से और अगर आपको कोई बहुत बड़ी बिमारी हो जाए भगवान ना करें, दस लाग, बीस लाग, तीस लाग का खर्चा आए वो भी सारा दिल्ली सरकार देती है, सारा इलाज मुफ्त और सरकारी अस्पतालों को हमने प्राइवेट से भी जादा अच्छा कर दिया तो मुझे लगता है कि ये सरकार की जिम्मेदारी है इसको फ्री की रेवडी नहीं कहना चाहिए शिक्षा और स्वास थे, अच्छी शिक्षा जपान के अंदर है, वो लोग अमीर हैं, इसलिए शिक्षा मुफ्त नहीं है उन्होंने अपने बच्चों को मुफ्त शिक्षा दी, इसलिए वो अमीर बने है हम भी अगर अपने बच्चों को अच्छे शिक्षा देंगे तो अमीर बनेंगे ऐसे ही धेरों देश ऐसे है जो अपने सारे नागरीकों को फ्री स्वास्त सिवाएं देते हैं दिल्ली में दी गुजराट के भी साभ़े छे करोड़ लोगों के लिए हम मुफ्थ स्वास्त सिवाँ का इंतिजाम करेंगे आपके लिए सरकारी अस्पताल गाउं गाउं के अंदर महला क्लिनिक, शहर शहर के अंदर, कॉलोनी कॉलोनी के अंदर महला क्लिनिक बनाएंगे आप कहेंगे पैसा कहां से आएगा पैसे की कमी नहीं है ये जो हवा बनाते हैं ना हवा बनाते हैं लोन लेते हैं घाटा हो गया फलाना हो गया डिमका हो गया पैसे नहीं है सरकार के बहुत पैसे हैं इनको अपने लिए हवाई जाज खरीदना हो तो पैसे हैं इनको अपने लिए बंगला बनाना हो तो पैसे हैं गाड़ी बड़ी लेनी हो तो पैसे हैं जनता कुछ भी मांग तो पैसे नहीं है, हैं जी, MLA खरिदने के लिए पैसे बहुत हैं, बिल्कुल सही कहा, अभी दिल्ली में इन्होंने हमारी सरकार गिराने की कोशिश की, हमारे नौ MLA, बारा MLA इसके पास संपर्क किया, उन्होंने, हर एक को 20-20 करोड रुपे आफर किया, इनका टारगेट था 40 MLA का, हर एक को बोल रहे थे कि 2-3 और ले आओ, 40 MLA करने आए, तो एक-एक MLA को 20-20 करोड आफर कर रहे थे, 40 MLA का टारगेट था, तो 800 करोड का तो इंतिजाम इनोंने करका था दिल्ली में, कहां से आया ये पैसा, किसका पैसा आई है, आप ही का तो पैस है, तो हम आपके लिए बिजली फ्री कर देते हैं, शिक्षा फ्री कर देते हैं, हॉस्पिटल फ्री कर देते हैं, दवाईयां फ्री कर देते हैं, तो ब्रश्टाचार खतम करेंगे, ब्रश्टाचार खतम करने से इतना पैसा बचेगा, इतना पैसा बचेगा, और लोगों ने सुनोगा पंजाब के अंदर हमारा अपना एक मिनिस्टर उसकी रेकॉर्डिंग निकल के आई कि वो किसी से पैसे मांग रहा था भगवंद मान ने आप देखा नत्ताव उसने उसको सीधे जेल भेज दिया हमारे अपने मिनिस्टर को यह कभी अपने वालों पर कोई अक्षिन नहीं लेते दूसरे वालों पर सीबिया एडी कराते हैं हमने पहले अपने वाले को भेजा कि हम हम भरष्टाचार परदाश्त नहीं करते हमारा भी कोई भरष्टाचार करेगा तो उसको जेल भेजेंगे आज दिल्ली के अंदर और पंजाब के अंदर किसी भी सरकारी दफ्टर के अंदर कोई भी काम बिना पैसे के होता है आप कोचे लाइसंस बनवाना है आप कोचे राशन कार्ट बनवाना है आपको बिजली का कनेक्शन लेने आपको पानी का कनेक्शन लेने आपको पेंशन के अंदर, पांच साल दे दो, इन पांच साल, पहले दिल्ली पे भी बहुत कर जा था, आज पिछले साल की CAG की रिपोर्ट आई ए, उस रिपोर्ट में लिखा है कि दिल्ली पे अब एक भी पैसे का कर जानी है और दिल्ली का बजट नफे में आ रहा है, पॉजिटिव बजट समझ आती है मुझे, फनेंस भी समझ आती है, इंजीनियरिंग भी समझ आती है, तो भरष्टाचार, आपका बहुत बहुत चुक्रिया सर, थैंक यू सो मच, आपका अशिरवाद रहे, 27 साल आपने इनको दिये, मैं इनकी बुराई नहीं करूँगा, लेकिन 27 साल बहुत होत हैं, इन्होंने जो अब करना था, वो कर दिया, अब अगले 5 साल में तो वही रिपीट होगा, जो यह कर रहे हैं, कुछ नया नहीं करने वाले, कुछ नया नहीं करने वाले, एक मौका हमें भी दे दो, एक मौका दे के देख लो, बदलाव तो होना ही चाहिए ना, चेंज तो होना ही चाहिए, अगर 5 साल में जो जो बाते मैं कह रहा हूँ, वो मैं नहीं करूँगा, मुझे लात मार के भगा देना, गुजरात में घुसने मत देना आग लेगा, एक मौका दे दो, पिछली बार दिल्ली के चिनाव में, मैंने कहा था 2020 में अभी जो चिनाव हूँ, मैंने दिल्ली की जनता को कहा था, मैंने कहा 5 साल में, अगर मैंने काम ना किया हूँ आपके लिए, मुझे वोट मत देना, ये कहने के लिए जिगरा चाहिए, ये लोग क् करते हैं हर पांन साल बाद आते है कईता है एक मौका और दो इनके मौक के पूरे ही होते जिन्दगी बीच जाती है हर पांन साल के बाद आके कहते हैं एक और देस्टा थे बस एक कोरद Lah हम कहते हैं पिछले पांच साल में अगर काम नहीं किया तो हमें आज मैं आपके सामने बड़ा स्टेटमेंट दे के जा रहा हूं आपके दिल्ली में दोस्त होंगे रिष्टेदार होंगे चाहे किसी भी पार्टी के हो मैं चैलेंज करता हूं आप उसको फोन करके पूछ लेना क्या केजरीवाल अच्छा काम कर रहा है अगर वो कहें नहीं कर रहा मुझे वोट मत देना गुजडात दिल्ली की जनता खुश है हमसे दिली की जनता प्यार करती है हमसे एक टाइम ऐसा था जब वकील जो हैं दिल्ली के 70-80% वकील जो है वो भाजपा के loyal थे आज दिल्ली के 70-80% वकील जो है वो केजरी वाल के साथ है वो हमें प्यार करते हैं क्योंकि हम उनका ख्याल रखते हैं हैं जी हाँ भी प्यार करते हैं थांकिय सो मच अब सब लोग का बहुत बहुत शुक्रिया उनको कहा गया है कि केजरी वाल का कुछ नहीं दिखाना आम आदमी पार्टी का कुछ नहीं दिखाना राहुल गंदी आए तो दिखाना है कुछ जुगलबंदी चल रही है दोनों मैं मैं बोलके गया कि अगर हमारी सरकार बनी तो हम बिजली मुफ्त देंगे हम ये करेंगे ये करेंगे छटे पेज पे इतना सा छपा उसके अद राहूल गांदी जी आए और वो बोल किये को फ्रंट पेज पे गुजरात के सारे ख़बारों के अंदर छपा जबकि आज की ड spend में तीसरे नमबर पे कॉंग्रेस हो चुकी है हम सेकेंड पे तो आ चुके हैं अभी आज की डेट में जो सरवे आ रहे हैं हम ओलेड़ी सेकंड पे आ चुके हैं बो महिने नहीं चुनाव के first पे आएंगे और bumper आएंगे first के उपर दिल्ली वालों ने पहले record बनाया था 70 में से 67 seat दी थी फिर पंजाब ने record बनाया 117 में से 92 seats दी थी अब गुजरात दोनों का record तोड़ने वाला है भारत मतगी